दोस्तों, ये है Bajaj Pulsar N S एक सौ पच्चीस सी सी। एक सौ पच्चीस सी सी की एक ऐसी बाइक है जो ठीक आपको एन एस एक सौ साठ सी सी और एन एस दो सौ सी सी की तरह ही दिखती है, लेकिन 2023 में इसमें कुछ खास अपडेट कंपनी ने किए हैं। अभी आपने इसके फ्यूल टैंक पे ब्लू कलर का स्टिकर देखा जो कि ई ट्वेंटी का स्टिकर था, और इसके साथ साथ कई सारे चेंजेस हुए हैं 2023 में। मैं आपको बता दूं, सबसे पहले तो ई ट्वेंटी वाला चेंज हुआ है, यानी कि अब आप इसमें flex fuel डलवा सकते हैं जो जिसमें 20% एथेनॉल होगा और 80% पेट्रोल होगा, यानी कि ई ट्वेंटी वाला पेट्रोल। और जो दूसरा चेंज हुआ है वो इसके इंजन में हुआ है। इंजन अभी आपको थोड़ा सा अच्छा रिफाइंड मिलेगा, B S six phase two का इंजन मिलेगा, यानी कि B S six two point O, ठीक है। और जो तीसरा चेंज है वो ये है कि इसमें आपको ओ बी डी टू का अपडेट आ चुका है। और जो चौथा चेंज है जो कि होना लाजमी था वो है इसकी कीमत, क्योंकि कीमत कंपनी ने बढ़ा दी है। कितनी है मैं आपको वीडियो के लास्ट में On Road Price के साथ बताऊंगा ताकि आप अपना बजट निर्धारित कर पाएँ। आगे आप इसका ब्रेक देख लीजिए, दो सौ चालीस एम एम का डिस्क मिलता है, ए बी एस की कोई चैन नहीं लगी हुई है। खैर ये एक सौ पच्चीस सीसी की बाइक है, लेकिन आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि आने वाले समय में कंपलसरी हो जाएगा एक सौ पच्चीस सीसी में भी ए बी एस, तब जो है नई कीमत के साथ कीमत बढ़ाकर कंपनियां फिर से ए बी एस के साथ लॉन्च करेंगी। आगे जो टायर मिल रहा है ये एट्टी बाई हंड्रेड अस्सी बटे सौ का सत्रह इंच का ट्यूबलेस टायर है। और आगे जो सस्पेंशन है ये आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है। मेन हेडलाइट की अगर मैं बात करूं तो हैलोजन बल्ब आपको लगा लगाया मिलेगा और इसमें एलईडी जैसा कोई सेटअप नहीं है, क्योंकि अभी तो एन एस टू हंड्रेड में भी एलईडी नहीं आया है तो एन एस वन ट्वेंटी फाइव में कहाँ से आ जाएगा। तो आपको हैलोजन बल्ब के साथ ही काम चलाना पड़ेगा। और उजाले की मैं बात करूँ तो थोड़ी मेरी शिकायत है, क्योंकि इसके उजाले में उतना दम नहीं है। अगर आप इसमें चाहें तो जो हाई वोल्टेज वाला जो मतलब हाई पावरफुल जो बल्ब होता है हैलोजन वाला, वो आप बाद में लगवा सकते हैं, तो फिर थोड़ा इसका उजाला और बेहतर हो जाएगा। अगर इसके मीटर कंसोल की मैं बात करूं दोस्तों, आपसे प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। यहाँ पे इसका मीटर कंसोल देख लीजिए जो कि डिजिटल प्लस एनालॉग मिलता है और इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं रेड कलर में इन में आपको battery indicator, engine malfunction light, neutral indicator और जो जो आपको डिजिटल कंसोल मिलता है उसमें फ्यूल इंडिकेटर हो गया, ओडोमीटर हो गया, ट्रिप मीटर हो गया, टाइम हो गया, ये सारी चीज़ें आपको मिलती है। और जो आरपीएम मीटर है वो आपको एनालॉग मिलता है। अब देखिए मीटर कंसोल देख के कुछ लोग कह रहे होंगे कि इसका डिजिट क्यों नहीं बता रहा है, तो ये थोड़ा सा डिफ़ॉल्ट है। अभी ये जो है जब सेल के लिए रेडी होगी तो उसको ठीक कर दिया जाएगा। इसमें जो स्विचेस मिलते हैं आपको वही सारे स्विचेस मिलते हैं जो पल्सर सीरीज़ में कंपनियां देती हैं, कोई एक्स्ट्रा स्विचेस में नहीं मिलता है। अच्छी बात यह है कि इसमें जो है लाइट, जो ब्लू कलर की लाइट जलती है ना स्विचेस के पास, जितनी भी बटन लगी है उनके पास, वो इसमें कंटिन्यू है, जो कि बड़ा अच्छा लगता है। रात में जलती हैं तो बहुत प्यारी लगती हैं। यहाँ पर देख लीजिए ई ट्वेंटी का स्टिकर, आप कंफर्म हो लीजिएगा कि आप सबसे नया वाला मॉडल ले रहे हैं जिसमें ई ट्वेंटी ना हो, आप उसे ना लें। अगर चाहें तो आप ले सकते हैं, बट अगर भविष्य में flex fuel जब आएगा ई ट्वेंटी वाला तो आप फिर उसमें डलवा नहीं पाएंगे, इसलिए ये वाला लेना कंपलसरी है, ठीक है। चलिए आगे और भी बातें कर लेते हैं। इसमें बारह लीटर का फ्यूल टैंक लगा हुआ है।
बारह लीटर सफिशियंट है मेरे हिसाब से, अगर आप एक बार भरवाते हैं तो लंबी दूरी आप तय कर लेंगे, क्योंकि माइलेज इसमें आपको बढ़िया मिलता है। अगर आप हूबहू ढंग से चलाते हैं, इको स्पीड में चलाते हैं, तो ये 50 प्लस का माइलेज कहीं नहीं गया है। 50 टू 60 यानी 50 से 60 का माइलेज इसमें आपको मिल जाएगा। अब कुछ भाई लोग ऐसे हैं जो एन एस एक सौ पच्चीस सी सी लेकर सोचते हैं कि उन्होंने एन एस टू हंड्रेड ले ली, दो सौ सी सी वाली ले ली, और उसी के हिसाब से इसको रौंदते हैं, इतना बुरा थ्रोटल का इस्तेमाल करते हैं, हाई आरपीएम पे चलाते हैं, तो भैया फिर माइलेज तो आपको नहीं मिलेगा। आप इस चीज़ का ध्यान रखें। इंजन की अगर मैं बात करूँ तो देखिए four stroke single cylinder air cooled engine मिलता है, एक सौ चौबीस दशमलव चार पाँच सी सी का इंजन है। मैक्स पावर आपको मिलेगी ग्यारह दशमलव नौ नौ, eleven point nine nine P S की, eight thousand five hundred R P M पे, और मैक्स टॉर्क मिलेगा इलेवन यानी ग्यारह न्यूटन मीटर का। तो देखिए एक सौ पच्चीस सीसी के हिसाब से पावर और टॉर्क सफिशियंट है, आपको कोई शिकायत नहीं होगी। सीटिंग कंफर्ट की अगर मैं बात करूँ ना, तो जो चलाएंगे उनके लिए बहुत बढ़िया सीटिंग कंफर्ट है। सिटी के लिए तो ये बाइक बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया है। लंबी दूरी अगर आप तय करना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है आपको थोड़ा अपनी तशरीफ़ का ध्यान देना पड़ेगा। और जो पीछे बैठेंगे उनके लिए जो सीट लगी है इसकी कुशनिंग जो है, मतलब जो गद्दे इसमें लगे हैं वो थोड़े से हार्ड हैं, तो जो पीछे बैठेगा उसे खास अपनी तशरीफ़ का ध्यान देना पड़ेगा। चलिए ये सारी बातें हो गई। अभी हम पीछे वाले प्रोफाइल पे आ चुके हैं। पीछे जो टायर कंपनी लगाकर दे रही है वो है सौ बटे नब्बे का, हंड्रेड बाई नाइन्टी का, और ये सत्रह इंच का ट्यूबलेस टायर है। पीछे वाला टायर काफ़ी पतला लगता है पीछे से देखने में, क्योंकि बाइक तो भौकाली है, डिज़ाइन के हिसाब से भौकाली है, लेकिन पीछे वाला टायर भौकाली नहीं लगता है। पीछे किसी तरह का कोई डिस्क नहीं मिलता है। एक सौ तीस एम एम का ड्रम ब्रेक लगा हुआ है, लेकिन ब्रेकिंग अच्छी है। अगर आप ढंग से चलाते हैं तो ब्रेकिंग बहुत बढ़िया है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपको एक चीज़ मैं याद दिला दूं कि जब एन एस वन सिक्सटी शुरू शुरू में लॉन्च हुई थी तो उसमें यही ब्रेकिंग सिस्टम मिलता था, आगे डिस्क और पीछे विदाउट डिस्क। ठीक है, पीछे जो सस्पेंशन मिल रहा है ये मिलता है आपको मोनोशॉक सस्पेंशन। अब मैं इसका थोड़ा डायमेंशन आपको बता दे रहा हूँ। इस बाइक की जो लंबाई है वो दो हज़ार बारह एम एम है, ऊंचाई एक हज़ार अठहत्तर एम एम है। जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो तो भैया काबिल तारीफ है, एक सौ उन्यासी एम एम का, जो कि इंडियन रोड्स के हिसाब से बहुत परफेक्ट है। यानी कि जो बड़े ब्रेकर वगैरह आएंगे उसमें आपको ज़्यादा फजीहत नहीं होगी। और जो अगली चीज़ है वो है सीट हाइट। देखिए इसका बखूबी ध्यान रखिएगा, सीट हाइट आठ सौ पाँच एम एम की है, तो लेने से पहले टेस्ट राइड जरूर ले लीजिएगा, क्योंकि जिनकी हाइट फाइव पॉइंट टू से कम है उनके लिए पक्का प्रॉब्लम होगी। ठीक है, चलिए वजन इसका वन फोर्टी फोर, एक सौ चौवालीस किलोग्राम की बाइक है, तो हल्के मत लीजिएगा, भले एक सौ पच्चीस सीसी की है लेकिन काफ़ी वेटेड बाइक है। चलिए चार कलर ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। अब कीमत पे हम फोकस कर रहे हैं, जो गौर से सुनिएगा, एक लाख छः हज़ार तीन सौ पचपन रुपये, one lakh six thousand three hundred fifty five rupees इसकी एक्स शोरूम प्राइस चल रही है इस समय ऑल ओवर इंडिया में। अगर On Road Price पे आप जाते हैं तो ये लगभग एक लाख छब्बीस हज़ार से लेकर एक लाख बत्तीस हज़ार, one lakh twenty six thousand to one lakh thirty two thousand के बीच में ये कंप्लीट ऑन रोड आपको मिल जाएगी, जिसमें कागज़ वगैरह, इंश्योरेंस वगैरह, आर टी ओ टैक्स वगैरह वो सब शामिल होते हैं। ठीक है, खैर कोई भी अगर इससे जुड़े हुए आपके डाउट हो तो आप कमेंट करके हमसे पूछिएगा। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में, रखिएगा अपना ध्यान। जय हिंद।